नमस्कार साहिति तक में आपका स्वागत है मैं हूँ संजीव पालिवाल और साही तड़्डा में आज हम जिस शक्सियत से मुलाकात करने वाले हैं उस शक्सियत का सिर्फ नाम काफी है पूरी दुनिया उन्हें जानती है मैं आपको बता दूँ कि हम बात कर रहे हैं दुनिया के लिए अध्यापन कारचुना परिक कॉलेज में पढ़ाने लगी लेकिन उनके मन में करीब आ बेसाहरा बच्चों को लेकर अकुला हट कर इसी से नौत्री छोड़ दी और 1981 में बचपन बचावान दोलन की शुरुआत की जिसकी मारफच छापामार कारवाई के जरिये अब तक 90 हजार से ज्यादा बच्चों को बंधुआ मजदूरी और गुलामी की जिंदगी से मुक्त कराकर उनका पुनरवास कराया जा चुका है बहुत सारे उनके उपर हमले लेकिन आप जुके नहीं आपने 1998 में ग्लोबल मार्च अगेंस चाइल लेबर की अगवाई की अब ये डेर सो देशों में काम करता है सत्यारती जी अभी सबको शिक्षित करने की विश्वयापी मुहें ग्लोबल कैम्पेंग फॉर अजुक्विशन के संस्थापक हैं इस तरहे आपने दुनिया भर के वंचित गरीब और हाशी के बच्चों के लिए नोबल पुरुसकार विजिताओं और विश्विजिताओं को एक जुटकर लॉरियेट्स एंड लीडर्स फॉर चिल्डर्न की भी स्थापना की है आप बच्चों के परती हिंसा को खत्म करने के मकसद से हंडर्ड मिलियन फॉर हंडर्ड मिलियन नामा के विश्वियापी अतिहासी कांदोलन भी चला रहे हैं के जरिये दस करोड युवाओं को दस करोड वंचित बच्चों की साहिता के लिए प्रेरित किया जाएगा चत्यार्थी जी पहले ऐसे भारती हैं जिए नोबल पुरुसकार के साथा डिमोक्रेसी अवर्ड, मिडल अफ इटेलियन सीनेट, रॉबर्ट एफ केनेडी हुमन राइट्स अवर्ड, हारवर्ड हुमनेटेरियन अवर्ड जैसे दुनिया के सम्मानित पुरुसकारों से नावाजा जा चुका है सायोग से आज सत्यार्थी जी का जनम दिन भी है और हाल ही में प्रभात प्रकाशन से आपकी पुस्तक भी आई है COVID-19 सब्धता का संकट और समाधान तो मैं स्वागत करना चाहता हूँ कैला सत्यार्थी जी का साही तड़्डा के इस कारिकरम में और अपने सभी तर्शकों की ओर से उनको सबसे पहले तो मैं जनम दिन की बढ़ाई दिना चाहूँगा क्यला जी आपको जनम दिन की बहुत-बहुत शुक्कामना है बढ़ाईयां आप यूं ही निस्वार्थ भाव से जिस तरह का कार्म कर रहे हैं सबसे पहले मेरे हाथ में आपकी किताब है सबता का संकट और समधान कोविड-19 आज के दौर की सबसे मौजू किताब है प्रभात प्रकाशन ने इसको प्रकाशित किया है तो सबसे पहले मैं इसी पर बात करना चाहूँगा आप COVID-19 को सबता का संकट देखते हैं और समधान के था थोड़ा विस्तार से बताई आप इसे कहीं से सबता का संकट देखते हैं इसके बाद धीरे दीर समझ में आने लगा कि ये तो बहुत रहंबे समय तक चलने वाली आपदा है और फिर इसका आर्थिक असर नजर आने लगा क्योंकि जब लॉक्डाउन होने लगे काम धंदे बंद हो गए लोग विरोजगार हो गए आर्थिक इस्तितियां खराब होने लगी विकास की रफ्तारें दुनिया में कम होने लगी लोग भरों में बंद होने लगे तो तरह तरह की आर्थिक संकेटों के कुलिके से संकेट आने लगे था लेकिन इसी प्रक्रिया में जब हम लोग देख रहे थे और मैं देख रहा था कि करोनों बच्चे और यहां तक की फिर करीब सवा डेड़ अरब बच्चे स्कूलों से बंचित हो गया स्कूल जाना उनका बंध हो गया जब हमने देखा कि लोगडाउन खुलने के बाद इस्तिती बहुत खराब हो गई जो प्रवासी मज़ू थे वो अपने घरों की तरह जिस तरह रहे थे उनका हमारी आधुनिक सब्वेता और विकास से महल बंध हो गया था उनके बच्चे रही त्रही कर चुक आपका उनलाइन वीडिया है इस पर सबसे बड़ी जो डिमांड थी वो इसी चाइंड पोर्मिगाफिक बच्चों की असीर फिल्में देखने की और भारत के अंदर ही पहले लॉकडाउन के आट-दस दिन के अंदर इस तरह की जो बाल असलील चित्रों और साहित की मांग है गरों में लोग अपसाद में जीने लगे थे निराशा हैं पेदा हो गए थी, अलगाव पेदा हुने लगा था, वहीं तरीती दिक्कत में सामने आने लगे थी तो मुझे लगा कि यह मामला सिर्फ स्वास्त और आत्रिच्संकटता मामला नहीं है यह गंभीर मामला है क्योंकि इसमें सोचने समिजने के तरीके जीने के तरीके टेक्नालोजी की प्रात्मिक्ता है राजनीची की प्रात्मिक्ता है सभी कुछ बदलने लगी थी समाज में और जो जीवन जीने की एक साजहा पद्धती है उसी से सभिता का निर्मार होता है होता है और हम देख रहे थे कि इसके चलते ये जो साजा पन है समाज का वो चिन्दभिन सा हो रहा था अलाकि नज़र आ रहा था कि बहुत सारे लोग रविक होकर भावुक होकर चैरिटी के काम में लग गए थे कुछ लोग मदद कर रहे थे लेकिन जो एक सामुलिक है पूरी पैदा नहीं हुआ पहले भी महामारियां आई शायदि से जादा लोग बरे जादा लोग आपदा ग्रस थे लेकिन जो सामुलिक भय है वो इतना कभी नहीं देखा गया जिसका असर जीवन के हर पक्षपड़ पड़ा तो जिन तत्वों से सभिता का निर्मान होता है वो सार मैंने यह सभिता के संकत पर पस्तक लिखी और समाधानों की कोशिश भी की क्योंकि अगर कहीं समस्या है तो मैं हमेशा से कहता रहा हूं कि हर समस्या के गर्व में ही उसका समाधान होता है और इस समस्या का समाधान केवल वैक्सीन में नहीं है इस समस्या का समाधान केवल आ करोना का वैश्वी करण होना चाहिए आपने पुस्तक में लिखा है कि करोना का भाव हमारी राजनीती आर्थ की धर्मतंत्र और सामाजिकता की रीड होनी चाहिए इसलिए मैं करोना के वैश्वी करण की वकालत करता हूँ कि करोना का वैश्वी करण क्या है और आज के हालाग में कितना वैभारिक कि आज के हालात में हमने देखा है कि यह महामारी का वेश्वी करन्ड हुआ वाइरस का वेश्वी करन्ड कोविद-19 का हम सब ने देखा इससे पहले भी हम देखते चले आ रहे थी कि अशांती का और असान सीलता का और एक डर का वेश्वी करन्ड हो रहा था लेकिन जो वेश्वी करन्ड की धर ना वैश्वी करन्ड खुले भाजार की अर्च मोज्वश्वी करन इसी तरह लोग ब्याख्या का वेश्वी करण हो गया और च्छन मात्र में जुनिया के कोने से दूसरे कोने तक नकिवल सूचना है जा रही है बलकि शेयर वाजार व्यापार सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और वेश्वी करण का हम लोगों ने परणाम भी देखा कि लोग कितने स्वारती होते ज ही थे। और करणा के वेश्वी करण को मैं सहनुभूती की बात में कर रहा है हूं सहनुभूती एक बहुत अच्छी करना का तत्ठन है यानिन की दूसरे की दुपड़त को अपने दुपड़त की तरह महसूस करने के बाद उसका निराकराण ठीक वैसी लिए जैसे हम अपने डुप ता या परिशानी का निराकराण करते हैं तो यह करना के वैसुई करण का संबध जिस बात से है कि तो करुना के आधार से हम एक नएर प्रकार के वैश्विकरां को कर सकते हैं और मैं यह महसूस करता हूं, कि अगर यह काम भारत से नहीं होगा, भारत की धरती से नहीं होगा तो कहां से वगा है इसी मैंसे करुणा के बीच खुलेंगे क्योंकि हम मानते हैं कि हमारी भारतियों के DNA में बन्याद में करुणा है तो सारी मानव विरादरी में करुणा है परमात्मा ने जब करुणा बांटी है तो परमात्मा कभी इतना पंजूस नहीं हो सकता था कि उसने थोड़ी-थोड़ करुणा बाट दी कि हम सिर्फ अपने परिवार के लिए अपने बच्चों के लिए अपने माता-पिता के लिए वो भाव रखेंगे उसने तो हमें असीम करुणा का सागर दिया हम अपनी मुठी में लेकर दो-चार बुंद इस्तेमाल करना चाहते हैं क्यों न उसका वेश्वी करना करें और सारे लोग उस करना के सागर में एक बहतर दुनिया का निर्मान करें जो स्थाई दुनिया हो जी आपने एक शब्द का इस्तेमाल किया असा हिश्णुता यह काफी देश काफी वक्स से हमारे देश में भी चल रही हो और दुनिया में हम देख रहे हैं अभी हमने देखा अमेरिका में जो कुछ हुआ लेकिन कोविट के संदर में आपने जिस तरीके से इस तो इत्माल किया है ऐसे में कितना होफफुल आप होते हैं कि वाकई जो बात आप कर हैं दुनिया उसको उस पर अमल थरी जिस वक्त संकट आते हैं संसार में बेरोजगारी बढ़ती है तो सामजिक तनाव भी बढ़ते हैं और ऐसी हालत में लोग पहले खुद को देखना चाहते हैं पहले अपने परिवार को देखना चाहती एं उनको बछाना चाहते हैं तो bientôt कई बार हमें बहुत अपने अंदर संकुचित कर देता है और इससे निजात पाने का तरीका ये है कि हम सहष्णू बने इसका अर्थ ही हुआ कि हम एक दूसरे एक की असलियत को स्विकार करें ज़रूरी नहीं है कि हम उसको मान लें बल्कि स्विकार करें कि विवित्ताओं में ही संसार चलता है हर चीज की विवित्ता है अगर हम कहें कि एक फूल खिल रहा है तो एक ही रंग के सारे फूल खिलेंगे या हम मैसूस करें कि एक ही जैसे हम सबके शग्लसूरत हो जाएगी एक ही जैसे हम सबके विचार हो जाएंगे एक ही जैसे आचरण हो जाएंगे तो यह संभवनी हैं तो इस असलियत को स्विकार करते हुए हम ऐसे तत्व ढूंडें जो हमें जोडते हैं आपस में और फिर मैं वही बात कहना चाहता हूं कि करुणा एक ऐसा तत्व है जो हमको जोडता है कोई नहीं चाहता कि हिंसा के जरिये समाज बने लेकिन फिर कि कोई लोगा सोचते हैं कि हिंसा के जरिये संती स्थापना हो सकती है हिंसा के जरिये कभी संती दूसरे की बात को समझें मानना जुरूरी नहीं है हम अपने रास्ते पर चलें लेकिन दूसरे रास्ते को नीचा दिखाने की कोशिस करने से तनाव और हिंसा बढ़ती है तो सैस्थ मुतार्टा में इस किताब में लिखा कि एक तरफ हम वैश्वी करन करें globalization of compassion दूसरी तरफ ह हम अलग-अलग जो चीज़ें होती हैं उनको अलग-अलग data अलग-अलग सुचनाओं अलग-अलग जानकारियों को मिलाकर जो algorithm बनते हैं उसी से आजकल जो कृतिम बुद्धिमात मत्ता है जो artificial intelligence है वो उसी से चलती है हम जिन चीज़ों के जरिये एक-दूसरे मुखातिव ह हो रहे हैं वो artificial intelligence का चमतकार है और वो algorithm से बनता है तो क्यों को जोडते हुए बनता है कि रंग को आवास को हर चीज़ को इतने करीने से वो जोडते हैं कि सब कुछ देखता है हमें कि बहुत ही वास्तविक है वो तो विवित्ता है उनको जोडते हुए हम उसका algorithm बनाएं तो सहस्टनों ता का algorithm हम तयार करें आपने इस किताब में कुछ तस्वीरों का जिक्र किया है जो हम सबने देखी हैं जो हम सब को द्वेलित करती हैं और हमें बताती हैं कि घटना यह जो पूरा कोविट का सब वाकरी सबता का ही संकट है और उसमें कुछ तस्वीर हैं जैसे दर्शकों को अगर वो कविता खुद पढ़के सुना लिए जी मैंने मैं बच्पन से कुछ लिखता रहता हूं कविताएं भी उनमें से हैं कहानिया भी हैं और लेख बगरा लिखता हूं यह सामजे कारिगरम के अलावा भी साहित में मेरी दिल्चस भी हमेशा से रही है से कुछ प्रवासी मजदूर लोट रहे थे तो महराष्ट में एक बड़ी दुर्गटना हुई महराष्ट मदब्रिदेश की बीच में विसावल में जहां बहुत सारे मजदूर रेल की नीचे आ गए और पट्री पर कटकर मर गए तो उस पर मैंने यह लिखता लिखी खून से सनी रोटियों के साथ चिपकी पड़ी है जो रेल की पट्रियों पर वो मेरी उंग्लिया है बड़ी मेहनत से कमाई थी वे रोटिया लंबे सफर के लिए बचाई थी वे रोटिया रोते रोते मुझे छोड़कर मा भूखी सुपाई होगी उसमें तो बांग कर रख दी थी घर के पूरे आटे की रोटिया शेहर तक के लंबे सफर के लिए नहीं मालूम था कि कुछ रास्ते एक तरफा होते हैं मा के आशनों से कहीं जादा बहुत जादा तकलीव देह थी उसकी खांसी और सूखती जाती काया बहुत रुलाता था भूखी गायों का रम्हाना सेरूखी असमाय मौत और रोज-रोज साहुकार का गरियाना स्मिता के हाथों के खोदे गए मगर अब सूखे पड़े कुए में योहीं बार-बार धांकना बहुत रुलाता था तो इसके आगे है संकट एक कहीं से आया और मुझे एसास दे गया मेरे और सहर के सपने अलग-अलग हैं मेरे और उनके अपने भी अलग-अलग हैं बहुत हो चुका लॉट पड़ा था उसे पकड़ने चूट गया जो अपने घर पर मेरी मा को मत बत लाना जो देखा तुमने पटवी पर कहना कैसे मर सकता है जिसकी नजब उतावी थी तूने उधार की राई लेकर बोल सको तो सच कह देना इट इट पत्थर पत्थर में बसता है अब तेरा बेका बसता है वो हर मकान में मंदिर मस्जिद गिर्जा घर में देख रहे हो जो अधी अपनी आखों से हाथों से जो कुछ भी तुम छू सकते हो उन सम्में मैं हूँ मैं अभी जिन्दा हूँ मेरे सपने मरे नहीं है फिर मैं कैसे मर सकता हूँ काइन आप जब तर जिन्दा है मैं जिन्दा हूँ कि माध्धम से आपने पूरे उस त्रासदी को उकेर कर रख दिया है हम सब्सक्राइब ने कि वाकर ये कितना बड़ा संकट है एक लाइन और मैं जो पढ़ रहा था इस किताब को तो एक लाइन पर मैं अटक गया आप कहते हैं कि मैंने अपने जीवन में किसी भी ज्यानी धनी और ताकतवर व्यक्ति को सुखे नहीं देखा मुझे आगे की बात आप खुदी बताएं कि ऐसा क्यों कहते हैं इसलिए कहता हूं कि मैं खुद घ्यानी भनी और शक्ती साली नहीं होना चाहता लेकिन असलियत है कि सुक का संबंद संथस्थ से हैं और लोगों को लगता है कि वो संथोजी हो गये हैं लेकिन जानी कभी संथशी नहीं हो पाता है उसको लगता है कि ज्ञान के अनंत सागर में वो और भी कुछ बूंदें और भी कुछ पानी पी ले तो वो चलता रहता है कभी उसको संतोष नहीं होता और मैं यह भी सोचता हूं कि ज्ञान की परतें कईवार हमारे दिल दिमाग पर दिल पर भी और दिमाग पर इतनी जम जाती हैं कि या तो हमको जादा चतुर बना देती हैं बुद्धिमान या हमको कई वार बहुत घमंडी बना देती हैं या अपने आप में खेंद्रित कर देती हैं तो ग्यान की परतों का इस्तेमाल हम लोग नहीं कर पाते हैं क्योंकि ग्यान की बूलने अगर हमा नहीं हो पाती है और यही हालत है शक्ति की शक्ति की भूख है ताकत की भूख होती है और वो भूख ऐसी होती है कि सारी ताकत मेरे पास आया है और उसके लिए किसी ने किसी को आपको दवाना पड़ेगा धकाना पड़ेगा भीतर की हिंसा भी होगी और कई बाहर की हिंसा भी होगी अपने भीतर भी हम हिंसक बन जाएंगे शक्ति को अप उपार्जित करने के लिए और तीसरी चीज है कि पैसा पैसा भी एक ऐसी इम्रंग मरीची का है कि उसका कभी अंतनी हो सकता जितना मिले उतना कम है तो यह तीरों को आसिल करने होगी लेकिन तब तक काफी देर हो चुकी हो राम भी सोच लेता है कि तुने असली वक्त को गवा दिया और अब रात अब जब जब रहा है में जब रात का वक्ता आगया जाने का वक्ता आगया किलाजी इस पूरे COVID-19 का जो पूरा आसार है सबसे ज़्यादा आसार बच्चों पर पड़ा है वो करीब एक साल से अपने घर में बंद है स्कूल बंद हो चुके हैं ऑनलाइन पढ़ाया हो रही है ये कितना बड़ा संकट है उन बच्चों के लिए और इससे वो मेंटली दिमागी तौर पर कैसे बाहर निकलेंगा आप कैसे देखते हैं ये आपने बहुत-बहुत महत्पूर बात कही संजीर जी जैसा मैंने शुरू में कहा था कि करीब डेड़ अरब बच्चों का स्कूल बंद था इसकूल में नहीं जा पा रहे थे वो अभी भी करीब एक सब आरब बच्चे ऐसे हैं जो स्कूल नहीं जाते पूली दुनिया म तो घरों में कैद बच्चे अपने वाप में घुट रहे हैं बच्पन का संधर्व और बच्पन का समंध है मिलना, जुलना, लड़ना, जगरना, हसी जदी मजा करना, दोस्तों के बीच में खेलना, खोजना, मस्ते करना, नहीं दी बातें सीखना यह सब चीजहं बच्पन स आता है सिर्फ वही माँ बाप अब चोटे-चोटे परिवार हैं तो दादा दादी नाना नानी भी नजर नहीं आते हैं जादर घरों में तो यह हलत पूरी दुनिया के उन बच्चों की है जो की स्कूल जाने वाले बच्चे लेकिन उनमें आधे के लगवग ऐसे बच्चे है जिनके पास यह ऑनलाइन शिठ्षा का अफसरण मिल रहा है तो ऑनलाइन जो चलाये जा रहा है उसमें बच्चों को लागने करीब-करीब उन एक अरभ मैंकов पैंतालीष से 47 लाख बच्चे सोरी 45 से 47 करोड़ बच्चे ऐसे हैं जिनके पास वो सुमिजा उतर नहीं हैं तो उन बच्चों की तो और बड़ी बुरी हालत है और माबाब भी सोचने लगते हैं गरीबों गरीबों के परिवारों में कि अब बहुत हो चुका हम तो बड़ी मुश्किल से बच्चों को पढ़ा रहे थे बहुत सारे बच्चों को मिड़े मील मिल रहा था दिनका खाना मिल रहा था या कुछ और उनको बजीफे बगरा मिल रहे थे वो सब बंद पढ़े हैं अब बहु भोजन है उसके बदले में कुछ आर्थिक साहता मिल जाए लेकिन अधिकांस देशों में और भारत में भी कई जगे पर यह संभब नहीं हो पाया तो ऐसे बच्चों का स्कूल से छूटके बाल विश्रविक्ती में गुलामी में दुर्वयापार में बाल मजदूरी में और फ लेकिन जो बच्चे घर में घुट रहे हैं उनकी भी मांस से बहुत है कि या उसकी चिंता करेंगे या उसकी चिंता के लिए अच्छे सच्छे बड़े बच्चों के साथ दोस्ती का रिष्टा नहीं होने से भी जो घर में कहद हैं आजकल बच्चे बहुत गुट रहें भीतर भीतर से तो वह एक मौका था और अभी भी मौका है कि हम अपने बच्चों के साथ मिल बैटकर एक गुनात्मक समय उनके साथ एक क्वालिटिटिटिव प्राइम लिख रखें और यह मैसूस करा हैं कि हम उनके दोस्त हैं नकि उनको हमेशा यह कैसे डिफरेंट होगी बाकी हमारी हमारी यह हमारे बाद वाली प्रेटिटिटिटिव साथ पहली बत तो यह होगी कि यह बच्चे बहुत जादा टक्नीक पर टेकनलोजी पर निरवार होंगे वो सब तरीके हो जाएंगे जिससे कि वो आत्म केंद्रित होकर पढ़ लिख सकें या ग्यानरजित कर सकें या आगे बढ़ने के सपने देख सकें अभी तक वो सिर्फ अपने मनोरंगन के लिए मोबाइल फोन पर तरह तरह के खेल खेलते रहते थे जो ऑनलाइन खेल है या इस का खत्रा है दूसरी चीजा है कि जब तक वो एक दूसरे से नहीं मिलेंगे तो एक दूसरे के प्रती उत्ता config advance का वोड़ दे इक और यह सब चीजा कम होदी चली जाएüd और बड़ा खत्रा यह है कि सीक्षकों की जरूरत कम हो जाएगी अब शायद कि जो से हम जारों साल से भारत में गुरू की महिमा का बखान करते रहते थे लुश लिए करते थे लगान मिलता था यह सुचना है बच्चों को बल्कि उनके चड़त्र से सीखने का मुथा कुछ सिख्षक गडबर हो सकते हैं लेकिन जानतre सिख्षक के लिए तो बच्चेहिं के लिए बड़े महत्पूल हैं और बच्चों के लिए भी शिख्षक आदस होते हैं तो वह जो गुरू और शिशिका रिस्ता है या सिक्षक और बच्चे का रिस्ता है अध्यापक और विद्याथी का रिस्ता है वो भी कम्जोर पढ़ेगा और इसका भी खतरा होगा क्योंकि दुख-सुक में संकट में सिक्षक एक ऐसा प्रानी हैं जिससे बच्चे अपनी करेंगे और हम स्कूल बनाने में सिख्षकों की नियुक्ती में उनको तंखाय देने में वगड़ा वगड़ा क्यों खर्च करें तो यह ना हो इसका भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा और कोशिद हमें और ऑस तरासिदी की इस्बूरतियों से मुट्थ आ सकें जी तो संकर तो बहुत जादा हैं और खत्रेह भी हैं और आपने एक टिपड़ी और की है, यहां पर तमाम धर्मों की व्याख्या करते हुए धर्मों के बारे में भी आपने बताया और एक टिपड़ी आप करते हैं कि कोई धर्मगुरू, धर्मस्थान या पूजर परद्यती का चमतकार जहरीले विशाणों को फैलने से नहीं रो धारित यहां करूना की बात करते हैं, लेकिन बेसिक चीजें हम भूल जाते हैं, हमारी दिक्कत यह है और इस ऐसे वक्त में इनको बहुत याद रखने की जरूरत है, जिन बातों को आप दोरा रहे हैं, बता रहे हैं, आपको लगता है कि हमारा समाज और हम लोग बदलेंग देखिए अगर हम मत मजगों को धर्म से धर्म की जो परिवाशा और व्याख्या है वो मत पंथ और मजगों की व्याख्या से अलग है, लेकिन उसे हम बोलचाल की भाशा में अगर धर्म भी कह दें, तो अगर धर्मों के माध्यम से हम लोग सिर्फ पाखंड जीते हैं, या चमतकारों की आशा रखते हैं, तो ये तो अवेग्यानिक बात है, धर्मों के अंदर जो नहित मूल्य हैं, उनके अंदर जो बहुत गहरी जीवन की सिक्षाएं हैं, और एक बहतर दुनिया, शांतिकून दुनिया बनाने के जो मंत्र शुपे हुए हैं, अगर उनको हम निकाल उसमें तो उसमें हमें करुणा की बुनियाद हर जगे नजर आएगी, उसमें हमें सहषनुता, एक दूसरे की प्रति उत्तरदायत्री की भावना जरूर नजर आएगी, उत्तग्यता जरूर नजरूर आएगी अगर हम इसको आधार बनाके अपने जीवन में उतारते हैं या समाज की सब्वता का हैसा बनाते हैं तो हम बहुत जादा बहुता समाज बना पाएंगे और हम यह सीख भी सकते हैं कि घंटी बजाने से या मंदिर मस्जिब गुर्दारों में प्रातना करने से यह वैक्सिन खत आपकी किताब में एक और कविता पढ़ रहा था तो मैं चाहूंगा कि चलते चलते अगर आप वो कविता हमको सुना दें बिन मौसम के पतच़ड आया वो भी अगर सुना दें क्योंकि वो भी प्रवासी मस्जूरों के ऊपर आपने लिखी है उनको देखते हुए लिखी है मैं चाहूंगा कि वो भी आप जरूर सुनाएं और आपकी कविताओं की किताब भी एक आई है हो अलक से आई है हम उस पर फिर कभी चर्चा करेंगी उनका विता पढ़ा सिर्व कविताएं सुनएंगे उस दिन बैट कि हम आपसे आज फिलाल हम चाहेंगे कि चलते चलते इसा में ने मार्क करके रखा हुआ किताब मैं मुझे कहां कहां क्या पूछना है जी बहुत बहुत दन्यवाद आपका और मैं आपसे यह पेक्षा करता था कि जब आप जैसे वरिष्ट पत्रकार और साहितिकर भी हमसे बात्चीत करेंगे तो इतनी घराई से करेंगे मैं सुनाता हूँ जी मेरे दरवाजे के बाहर घना पेड़ था फल मीठे थे कई परिंदे उस पर गुजर बसर करते थे जाने किसकी नजर लग गई या जहरीली हो गई हवाएं बिन मौसम के आया पतज़ड और अचानक बंद खिड़कियां कर मैं घर में दुबद गया था बाहर देखा बद हवास से भाग रहे थे सारे पक्षी कुछ बूड़े थे तो कुछ उड़ना सीख रहे थे छोड गोंसला जाने का भी दर्द बहुत होता है फिर वे तो कलके ही जन में चूजे थे जिनकी आँखें अभी बंद थी चौँच खुली थी उनको चूम चरिया कैसे भाग रही थी उसका कंदन उसकी आँखें उसकी चीखें उसकी आहें कौन सुनेगा कोला हल में धर में लाइट देख परिंदों ने शायद ये सोचा होगा यहां जिन्दगी रहती होगी इंसानों का डेरा होगा कुछी चलमें खिर्की के सीसों पर रोशन दानों तक पर कई परिंदे आकर चौचे माग रहे थे मैंने मा को भी देखा फिर लिया मौट मुझको अपनी अपने बच्चों की चिन्ता थी मेरे घर में कई कमरे हैं उनमें एक पूजा घर भी है भरा हुआ फ्रिज है खाना है पानी है खिड की दर्वाजों पर चिडियों की खटखट थी भीतर टीवी पर म्यूजिक था खिलमें थी देर हो गई कोयल तोते गोरईया सब फुर हो गए देर हो गई रंग गीत सुर्राग सभी कुछ फुर हो गए ठगा ठगा सा देख रहा हूं आसमान को कहां गए वो जिनसे मैंने जिनसे हमने सीखा उड़ना कहां गया एहसास मुक्ति का उंचाई का और असीमित हो जाने का पेड़ देखकर सोच रहा हूं मैंने या मैने या मेरे पुर्खोंने नहीं लगाया फिर किसने ये पेड़ हो गाया बीज चूच में लाया होगा उन में से ही कोई जिनने बोए बीज पहाड़ों की चोटी पर दुर्गम से दुर्गम हटी में रेगिस्तानों वीरानों में जिनके कारण जंगल फैले बादल बर से चली हवाएं मैंकी धर्टी गुंदला होकर सीसा भी अब दरपन सा लगता है देख रहा हूं उसमें अपने बोने तुम को और पतन को भाग गए जो मुझे छोड़कर कर लोटेंगे सभी परिंदे मुझे यकी हैं इंतजार है लोटेगी बहचिडिया भी चूजों से मिलने उसे मिलेंगे धीगा मुक्ती करते वे सब मेरे घर में सभी खिड़कियां दरवाजे सब खुले मिलेंगे आस-पास के घर आंगन भी बहाँ पसारे खुले मिलेंगे बहुत खुब यही उम्मीद हम सब करते हैं कि ऐसे ही हमारे दिन वापस बदलेंगे और एक खुबसूरत दुनिया जो सब का स्वागत करेगी बाहों में बाहें डाल के हम सब एक बार फिर घुमेंगे मिलेंगे बाप का बहुत बहुत शुक्रिया के लाज जी आपने अपने व्यस्त समय से वक्त निकाला और हमसे इस कुस्तक पर बातचीत की सब्धता का संकट और समधान COVID-19 बहुत खुबसूरत किताब है मैंने इसको पूरा पढ़ा और आप जिस तरीके से चर तरीकों से की करुणा उत्तरदायत और सहिश्रुता को अपना कर कहते हैं कि इस संकट से पर विजय प्राप्त की जा सकती है बहुत बहुत शुक्रिया के लाज जी हमको वक्त देने और किसी दिर में आपसे सिर्फ और सिर्क अफनाय सुनूगा ज़रूर ज़रूरूर ज़रूरूरूरूरू भौत भून्यों बहुत अब्युत नमजी ज़रूरूरू